नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक और वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने FOLIO NUMBER से अपने AMC में Login करके अपना Mutual Fund को देख सकते हैं कि कितना इन्वेस्टमेंट है आपका, और वहीं से आप डिसीजंस ले सकते हैं। इनफैक्ट थोड़े अच्छे तरीके से आप डिसीजन ले सकते हैं। दोस्तों, इस क्वेश्चन के तीन एस्पेक्ट्स हैं। सपोज आपका ब्रोकर बैंकरप्ट हो जाए तो आप अपने Mutual Fund को कैसे देख सकते हो। दूसरा कि आपका फ़ोन लॉस्ट हो जाए तो आप अपने Mutual Fund को कैसे देख सकते हो। और तीसरा, आपका फ़ोन भी लॉस्ट हो जाए और ईमेल आईडी पासवर्ड भी लॉस्ट हो जाए तो आप कैसे देख सकते हो। हालांकि जो थर्ड वाला, अ, जो अगर आपका फ़ोन भी लॉस्ट हो जाता है, ईमेल आईडी और पासवर्ड भी अगर आप भूल जाते हो तो आपको थोड़ा सा मुश्किल आने वाला है, थोड़ा सा, क्योंकि वो लोग वेरीफाई करते हैं कि आप सही बंदे हो या नहीं हो, तो तभी वो आपके Mutual Fund को डिसीजन लेने देते हैं। दोस्तों, आपके पास सिर्फ आपका FOLIO NUMBER होना चाहिए और आप अपने सारे डिसीजंस ले सकते हो Mutual Fund के। और मैं अभी आपको डायरेक्ट लाइव दिखाऊंगा कैसे आप अपने AMC में Login करोगे। इसी स्टेप से आपको एक ना एक बार अपने AMC में Login करके एक बार देख लेना है चीज़ों को, ताकि आपके मन में एक पीस ऑफ माइंड आ जाए, क्योंकि बहुत लोग बहुत ही हैवी अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं Mutual Funds में और उनके माइंड में एक डर लगा रहता है कि अगर GROWW बंद हो गया या कोई भी उनका ब्रोकर बंद हो गया तो उनके Mutual Funds का क्या होगा। सो आप यहाँ पे देखिए कि कैसे मैं Login करता हूँ और कैसे मैं चीज़ों को दिखाता हूँ आपको। दोस्तों, अगर आपके पास सब कुछ है और आप बस Login करना चाहते हैं तो आप बहुत बहुत ही ईजिली अपने पैन कार्ड से Login कर सकते हैं अपने AMC में, और अपने FOLIO NUMBER से भी आप Login कर सकते हैं अपने AMC में, जो भी आपका है, निपॉन चाहे parag parikh या फिर HDFC बैंक में अगर आपका Mutual Fund है या फिर एक्सिस में है। लेकिन अगर आपके पास फ़ोन भी आपका भुला गया, आपका ईमेल आईडी और पासवर्ड भी भुला गया, तो आपको कैसे डिसीजन लेना है उस टाइम पे। तो आपको क्या करना है कि उस AMC में जाना है और वहाँ पे वो फ़ोन नंबर होगा। अभी मैं आपको दिखाऊंगा, हर AMC का फ़ोन नंबर आपको मैं दिखाऊंगा, मेन मेन जो है। तो उस फ़ोन नंबर पे आप कॉल करोगे, कॉल करके अपने सारी डिटेल्स, वो सारी चीज़ें आपसे पूछेंगे, यानी कि आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, ईमेल आईडी क्या था, पासवर्ड क्या, पासवर्ड नहीं पूछेंगे, ईमेल आईडी क्या था वो पूछेंगे, पैन कार्ड नंबर आपसे पूछेंगे। पूरी तरीके से वो वेरीफाई करेंगे कि आप ही वो राइट पर्सन हो जो उन्हें कॉल कर रहे हो। ठीक है गाइज, तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आपको Login करना है अपने Mutual Fund में। दोस्तों, इस तरीके से आपको आ जाना है अपने गूगल पे। गूगल पे जो भी आपका Mutual Fund है उसको इस तरीके से लिख लेना है। अगर आपके पास parag parikh का Mutual Fund है तो ऐसे गूगल पे लिख लीजिए और जो सबसे सामने आ रहा है इस पर क्लिक कीजिए आप। ठीक है गाइस, जो सबसे पहला है इस पे आप इस तरीके से क्लिक कर सकते हैं। ऐसे ही आपको हर Mutual Fund क्लिक करना होगा। जैसे एक्सिस Mutual Fund है तो आपको एक्सिस पे से आके क्लिक करना होगा। और यहाँ पे फॉर अ सेफ्टी आप ये ऐड पे मत क्लिक कीजिएगा, आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा गाइस, एक्सिस Mutual Fund में यहाँ पे, यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। कैनरा रोबेको है, ये कैनरा रोबेको मेरे पास भी, तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। ये जो है इस तरीके से इस पर लिख लीजिए। HDFC में है तो आप ऐसे गूगल पे सर्च करके ये इस तरीके से आपके पास जो सबसे पहला लिंक आएगा उस पर आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे अगर आपके पास निपॉन का है तो यहाँ पे निपॉन पे आप आइएगा और यहाँ पे निपॉन पे आप क्लिक कीजिएगा। तो इस तरीके से आपको अपने AMC में आ जाना, ये आपका AMC है गाइस। अब गाइस ये parag parikh का Mutual Fund है, यहाँ पे आपको सारे स्कीम्स पता चल जाएंगे, क्या-क्या स्कीम्स चल रहे हैं, सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। इसके साथ साथ यहाँ पे होम, अबाउट, सारे स्कीम्स, डेस्क, डिस्ट्रीब्यूशन, आप यहाँ पे फैक्ट शीट भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जो डाउनलोड सेक्शन है यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका फैक्ट शीट्स और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आ जाएंगी, तो वो आप कर सकते हैं। अब यहाँ पे मेनली जो आएगा वो यहाँ पे दो ऑप्शंस आएंगे, ये देखिए एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर और न्यू इन्वेस्टर। तो आपने ऑलरेडी Mutual Fund है आपके पास, तो यहाँ पे आप एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर पे यहाँ पे आके, आके आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे गाइज आ, आ जाएगा, ये एक स्टेटमेंट आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब गाइज यहाँ पे आपको ये इस तरीके का इंटरफेस खुल जाएगा। तो अगर आप नए होंगे तो यहाँ पे कुछ और इंटरफेस होगा यहाँ पे, ठीक है, और अगर पुराने होंगे तो आप इससे थोड़ा सा फेमिलियर होंगे। तो हैव अ फोलियो रजिस्टर है, आपके पास FOLIO NUMBER है तो अगर आपको रजिस्टर करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, और आपके पास अगर आप न्यू इन्वेस्टर हैं तो आप इस पे क्लिक करेंगे। तो आपके पास ऑलरेडी एक फोलियो है तो यहाँ पे आप रजिस्टर कर सकते हैं। और जो ऑलरेडी इस पर रजिस्टर कर चुके हैं वो उनके पास यहाँ पे एम पिन आएगा, वो एम पिन यहाँ पे एक सेट करना होता है, एम पिन जस्ट वो एक होता है लॉगिन पिन होता है, तो आप कुछ भी सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना FOLIO NUMBER डालना है। अब यहाँ पे मैं अपना FOLIO NUMBER डालूंगा और यहाँ पे मैं एम पिन डालूंगा और उसके बाद मैं यहाँ पे जैसे ही LOGIN करूँगा तो आ जाएगा। अब ये डिटेल्स मैं यहाँ पे डाल नहीं सकता, आपको शो नहीं कर सकता, क्योंकि इससे मुझे यूट्यूब चैनल डिलीट कर देगा, यूट्यूब को लगेगा कि ये किसी और के मैं प्राइवेट इन्फॉर्मेशन लीक कर रहा हूँ। तो ये आपको अपने अपना डालना है। अगर आप न्यू इन्वेस्टर हैं, अभी अभी जस्ट इस पर रजिस्टर करना है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा have a folio register here. यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके पास आ जाएगा FOLIO NUMBER और यहाँ पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर। आपको ये दोनों जैसे ही डालेंगे ओटीपी आएगा। और यहाँ पे बस एक स्टेप होता है, यहाँ पे पैन कार्ड भी पूछता है, तो वो पैन कार्ड आप डाल के यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं। और जैसे ही आप रजिस्टर कर देंगे आपके पास वापस से इस तरीके का इंटरफेस खुल जाएगा। अब मैं यहाँ पे सारी डिटेल्स इसके डालता हूँ।
अब आप ध्यान से देखेंगे कि ये जो parag parikh का दिख रहा है आपको मेरा अमाउंट वन थाउजेंड फोर्टी एट रुपीज़, तो ये मेरा GROWW पे है। अब ये मैंने अभी AMC में भी मेरा यही सेम अमाउंट दिखेगा, सब कुछ आपको ये सारी चीज़ें दिखेंगी। जो भी आपका GROWW पे है इन्वेस्टमेंट, जैसा भी इन्वेस्टमेंट है वो सारा आपको इन्वेस्टमेंट उसके AMC में भी दिखेगा। तो इसे GROWW ऐप का कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पे आप देखिएगा थोड़ा सा हो सके कुछ पैसे या पॉइंट का फ़र्क हो, लेकिन ये सारा चीज़ें जो आप यहाँ पे कर सकते हो वो सारी चीज़ें आप डायरेक्ट AMC में कर सकते हो, अगर आप GROWW ऐप का कोई इसमें रोल नहीं है। तो अभी आपको मैं दिखाऊंगा कि कैसे आपको ये सारी चीज़ें भी आपके AMC में भी दिखेंगे।
और अब देखिए गाइज़ यहाँ पे मेरा पोर्टफोलियो खुल चुका है जो मैंने यहाँ पे लिया था Mutual Fund, जो भी मैंने इन्वेस्टमेंट किया था GROWW पे, और वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली दिख जाएगा। यहाँ पे देखिए parag parikh फ्लेक्सी कैप एक मैंने लिया था जिसमें मैंने, जिसमें मुझे इतने यूनिट्स मिले हैं और इन्वेस्टमेंट इतना है, उसका वैल्यू अभी इतना है, ठीक है, और उसका इतना परसेंट का रिटर्न है और ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे आप सारे डिसीजंस ले सकते हो। यहाँ पे
एस आई पी ट्रांसफ़र कर सकते हो, यानी कि आपको स्विच करना है तो आप यहाँ पे स्विच कर सकते हो। स्विच करना है तो यहाँ पे एस टी पी कर सकते हो, या फिर आपको किसी और प्लान में करना है वो कर सकते हो। विड्रॉ करना है आपको तो सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान भी आप एक्टिवेट कर सकते हो। और भी सारी चीज़ें जो भी अगर आपको और इन्वेस्ट करना है या S I P date change करना है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हो बहुत ही ईजिली। उसके बाद जब आपका जो भी आपने काम कर लिया उसके बाद यहाँ पे आप लॉग आउट कर दो इसे, तो अब बहुत अच्छे से आपका लॉग आउट हो गया। इसी तरीके से क्या करना है कि यहाँ पे एक्सिस में आना है। एक्सिस में काफ़ी अच्छा है इंटरफेस। अगर आपने अगर आपके पास अपना FOLIO NUMBER है, आपके पास आपका पैन कार्ड है, आपके पास ईमेल आईडी एड्रेस सब कुछ है, तो आप यहाँ पे डायरेक्ट इधर Login पे आइए और यहाँ पे आप Login कर सकते हो ईजिली। बस कुछ चीज़ें आपको डालना है, वाया पैन से कर सकते हो, वाया ईमेल आईडी से कर सकते हो। तो पैन से भी करो आप या पैन से, और उसके बाद तुरंत आपके पास ओटीपी आएगा, यहाँ पे ओटीपी डालो और तुरंत आपका रजिस्टर हो जाएगा। और एक और चीज़ है कि अगर आपके पास सब कुछ भुला गया, तुरंत आपको कोई भी इमीडिएट डिसीजंस लेने हैं, तो आप ये फ़ोन नंबर है, इस फ़ोन नंबर पे आप जैसे ही कॉल करोगे वो लोग आपका फ़ोन उठाएंगे और आपसे आपका डेट ऑफ बर्थ पूछेंगे, आपका अकाउंट नंबर पूछेंगे, आपके हर सारे डिटेल्स जितने भी आपने Mutual Fund में डाले वो सारे कुछ कुछ डिटेल्स आपसे पूछेंगे ताकि आप डिसीजन ले सको। वो लोग वेरीफाई करते हैं कि आप ही हो या कोई और तो नहीं है आपके बिहाफ में। तो यहाँ पे भी मैं आपको Login करके दिखा देता हूँ कैसे Login करना है। अगर आप गाइज न्यू इन्वेस्टर हो यहाँ पे तो आपको यहाँ रजिस्टर पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे बहुत सारी डिटेल्स डालना होगा। और अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट कर चुके हैं यहाँ पे और या फिर ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं यहाँ पे, तो आप ये इंटरफेस पे आप डायरेक्ट अपना सारी डिटेल्स डाल के इन्वेस्ट कर सकते हो। अब यहाँ मैं यहाँ पे डिटेल करके आपको दिखाऊंगा कि कैसे मेरी Mutual Fund है यहाँ पे। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं आप एक्सिस में मैंने इन्वेस्ट किया था, यहाँ पे वो सारे वैल्यूज़ मैंने देखा। अब यहाँ पे आपको स्विच करना है तो यहाँ पे ट्रांजैक्ट में आइए, यहाँ पे आपको आएगा ऑप्शन स्विच का, यहाँ स्विच पे आप क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद अपने Mutual Fund पे इस तरीके से क्लिक कीजिए और यहाँ पे कंटिन्यू। कंटिन्यू करने के बाद आपको आएगा कौन से Mutual Fund में आपको स्विच करना है, यहाँ पे डायरेक्ट में आपको करना है स्विच। इसी तरीके से आपको क्या करना है गाइस, यहाँ पे भी आप आ सकते हो कैनरा रो-, रोबेको में अगर आपका है तो आप इधर आ सकते हो और यहाँ पे, अ, जो भी डिटेल्स हैं आप यहाँ पे डालिए। यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन है तो इन्वेस्टर हैं ऑलरेडी तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको सारे डिटेल्स आएंगे भरने के लिए, वो डिटेल्स आप भरिए, आपको आपका सारा Mutual Fund यहीं पे दिख जाएगा। अब देखिए यहाँ पे साइन इन करने के लिए आपके पास आपका पैन कार्ड आएगा। जैसे आप पैन कार्ड यहाँ पे डालोगे आपको, अ, दिख जाएगा, आपको एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डालोगे तो आपका सारा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे दिख जाएगा। ऐसे ही आपको एच डी एफ सी में अगर करना है तो एच डी एफ सी में भी इधर आ जाएगा, Login का ऑप्शन आएगा।
यहाँ पे Login का, क्योंकि आप न्यू इन्वेस्टर नहीं हो, आप आपने GROWW ऐप से ऑलरेडी इन्वेस्ट कर चुके हो, तो आप यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ पे आपको Login में आना होगा। और Login में आने के बाद यहाँ पे इन्वेस्टर पे क्लिक करना होगा और उसके बाद जो डिटेल्स यहाँ पे होंगी वो डिटेल्स आपको फिल करना होगा। और बहुत ही ईजी सा छोटा सा प्रोसेस है, वो आप कर सकते हो, अपने खुद से कर सकते हो और देख सकते हो अपने सारी चीज़ों को। ऐसी अगर आपके निपॉन में है तो आप निपॉन में कर सकते हो। यहाँ पे Login मैं सबको रजिस्टर करके नहीं दिखा रहा हूँ, सबका नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा, छोटा सा दिखा रहा हूँ। ईजिली आपने देख लिया किस तरीके से आप देख सकते हो और आपका Mutual Fund बिल्कुल सेफ रहेगा, क्योंकि वो GROWW के पास है ही नहीं, वो तो इनके पास है ये, और ये नहीं भागते हैं, ये तो ये तो बैंक है, इनका तो अलग-अलग ब्रांचेज रहते हैं और ये कहीं भी रहते हैं। तो आप इस तरीके से आप अपने Mutual Fund को सेव कर सकते हो, आप देख सकते हो, सारे डिसीजंस ले सकते हो यहीं से।
तो देखा आपने गाइस कितना सिंपल होता है अपने FOLIO NUMBER से अपने AMC में Login करने का। और ऐसा कुछ भी नहीं है कि अगर कोई भी ब्रोकर बैंकरप्ट हो गया तो आपका Mutual Fund भी खो जाएगा, आपका सारा Mutual Fund सेफ रहता है AMC के पास। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा गाइस। और कोई भी अगर आप नए टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको कोई भी हेल्प चाहिए तो आप नंबर भी है वहाँ पर ईमेल भी कर सकते हैं और मुझे WhatsApp भी कर सकते हैं, मैं तुरंत रिप्लाई कर देता हूँ सबको। Thank you so much for watching this video guys.